नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के मंत्री almgir Alam के पीए सहायक जहांगीर व बिल्डर के ठिकानों से मिले 35 करोड़ रुपए। प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने सोमवार सुबह ग्रामीण विकास मंत्री almgir Alam के सरकारी अपर सचिव संजीव लाल के नौकर जहांगीर के घर से भारी मात्रा में नकदी जब्त किए हैं। ये नगद रुपए कूट के डिब्बों, पोलोथीन और कपड़े की थैलियों में भर कर रखे हुए थे। अब तक यहाँ 30 करोड़ रुपए की गिनती की जा चुकी है और नोटों की गिनती जारी है। इसके साथ ही ईडी ने संजीव लाल के करीबी बिल्डर मुन्ना सिंह के घर से तीन करोड़ रुपए नकद जब्त किए हैं। दो साल पहले ठीक इसी दिन 6 मई 2022 को ईडी ने मनरेगा घोटाले में सीए सुमन कुमार के ठिकानों से 17.79 करोड़ रुपए नकद जब्त किए थे। छापेमारी में बरामद रुपयों का संबंध अपर सचिव संजीव लाल से है। साथ ही इससे मंत्री आलमगीर भी संदेह के दायरे में हैं। छापेमारी में जब्त रुपए योजनाओं को लागू करने के दौरान कमीशन के रूप में वसूले गए हैं। ईडी द्वारा वर्ष 2023 में ग्रामीण विकास विभाग के कार्यपालक अभियंता वीरेंद्र राम को गिरफ्तार किए जाने के बावजूद विभाग में कमीशन खोर जारी रही है। झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की दाढ़ी में दिखी शिबू सोरेन की छवि। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को अपने चाचा के श्राद्ध क्रम में शामिल होने के लिए पुलिस कस्टडी में अपने पैतृक गांव नेमरा रामगढ़ पहुंचे, जहां उन्होंने सबसे पहले अपने माता-पिता का हाल पूछा। इससे जुड़ी तस्वीरें उनकी पत्नी कल्पना सोरेन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर साझा किया। इस दौरान वे बिल्कुल अलग लुक में नजर आए। उनकी दाढ़ी बढ़ी हुई थी, वे सफ़ेद कुर्ता पहने हुए थे। बढ़ी हुई दाढ़ी में दिसोम गुरु शिबू सोरेन की छवि दिख रही थी। बता दें, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने चाचा के श्राद्ध क्रम में सोमवार को शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने अपने चाचा स्वर्गीय राजा राम सोरेन की तस्वीर पर पुष्प चढ़ाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके साथ ही वे श्राद्ध क्रम में शामिल हुए। इस दौरान काफ़ी दिनों के बाद अपने परिजनों से मिलकर वे भावुक हो गए। बाबूलाल मरांडी की सीएम चंपई से गुजारिश, कैश बरामद मामले की सीबीआई जांच की करे अनुशंसा। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से गुजारिश की है कि वे आरईओ ग्रामीण विकास विभाग में ईडी की ओर से लिखे गए पत्र के आधार पर मुख्य सचिव को दागी अफसरों के विरुद्ध कार्रवाई करने की अनुमति दे। उन्होंने कहा है कि ईडी की छापेमारी में अब स्पष्ट हो गया है कि यहाँ पर चार सालों से भ्रष्टाचार की नई इमारत गढ़ी गई। प्रदेश कार्यालय में मीडिया को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि ईडी की छापेमारी में नोटों के बंडल में आरईओ के दागी अभियंताओं पर कार्रवाई के लेटर मिल रहे हैं। कहीं इस आपराधिक षड्यंत्र में सीएम चंपई सोरेन भी शामिल न हो जाए। वे तत्काल पूरे मामले की सीबीआई जांच की अनुशंसा करें। कहीं ऐसा न हो कि करे कोई और भरे कोई और वाली कहावत झारखंड में चरितार्थ हो जाए। चंपई सोरेन निर्भीक होकर निर्णय ले। नौकर के घर मिला पैसा किसका है, यह सरकार में शामिल कांग्रेस के मंत्री बताए।
उड़ीसा में बोले पीएम मोदी, Jharkhand में मिल रहा नोटों का पहाड़। Jharkhand में सोमवार की सुबह ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। मंत्री आलमगीर आलम के पीए संजीव लाल के ठिकानों पर रेड की। संजीव लाल के नौकर जहांगीर आलम के घर से करोड़ों कैश बरामद हुए हैं। एक खबर पूरे देश में जंगल में आग की तरह फैल गई। लोकसभा चुनाव चल रहा है, ऐसे में इस घटना पर बयानबाजी भी शुरू हो गई है। बता दें, इस दौरान पीएम मोदी उड़ीसा में एक चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। मामले की जानकारी उन तक भी पहुंची। नबरंगपुर में चुनावी सभा को संबोधित करने के दौरान उन्होंने Jharkhand में ईडी की रेड का जिक्र किया। उन्होंने कांग्रेस के साथ इंडिया अलायंस पर जोरदार हमला किया है। चुनावी सभा को पीएम मोदी ने कहा है कि मैं गरीब माँ का बेटा हूँ और मुझे गरीब का दर्द समझ में आता है। मैं एक रुपये भेजूंगा और एक पाई भी किसी को खाने नहीं दूंगा। जो खाएगा वो जेल जाकर खाना खाएगा, जेल की रोटी चबाएगा। अभी आप घर जाकर टीवी में देखना, यहाँ पड़ोस में Jharkhand में नोटों के पहाड़ मिल रहे हैं। लोगों का चोरी किया हुआ माल मोदी पकड़ रहा है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी और सीएम चंपई आज गुमला में करेंगे चुनावी सभा। कांग्रेस नेता राहुल गांधी 7 मई को गुमला के बसिया में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। राहुल गांधी के साथ राज्य के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, कांग्रेस प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, लोहरदगा और खूंटी के प्रत्याशी सहित कई दिग्गज शिरकत करेंगे। बता दें, Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव कार्यक्रम स्थल की तैयारी का जायजा लिया। वहीं कांग्रेस के प्रदेश सचिव रमेश कुमार चीनी ने बताया कि कार्यक्रम में लोहरदगा और खूंटी लोकसभा के एक लाख से अधिक लोगों का जुटान होगा। कार्यक्रम को लेकर भव्य पंडाल बनाया गया है। वहीं सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए गए हैं। राहुल गांधी की चुनावी सभा कार्यक्रम मंगलवार को दिन एक बजे से शुरू होगा। जहांगीर के फ्लैट से मिले ट्रांसफर पोस्टिंग के सबूत। मंत्री आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव कुमार लाल के नौकर जहांगीर के हरमू रोड स्थित फ्लैट से ट्रांसफर पोस्टिंग संबंधित कागजात मिले हैं। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर का अनुशंसा पत्र भी ईडी को मिला है, जिसकी देर रात तक छानबीन चलती रही। ईडी ने सभी कागजात को जब्त कर लिया है। जब्त कागजात में 23 जून 2023 के एक पत्र का जिक्र है, जिसमें हजारीबाग के कटमदाग की प्रखंड विकास पदाधिकारी शालिनी खलखो को हजारीबाग से कहीं दूर भेजने के लिए लिखा गया है। लिखा गया है कि उन्हें हटाना जरूरी है। उसी पन्ने पर नीचे राजेश ठाकुर पीसीसी लिखा हुआ है। बता दें, ट्रांसफर पोस्टिंग के अन्य कागजात में गोड्डा के पोडियाहाट बीडीओ महेश्वरी प्रसाद को यथावत रखने, गोड्डा के कार्यपालक दंडाधिकारी एजाज आलम की सेवा ग्रामीण विकास विभाग से दुमका के सरियाहाट बीडीओ के पद पर करने की अनुशंसा की गई है।
हाई कोर्ट से नहीं मिली जमानत तो सुप्रीम कोर्ट पहुँचे हेमंत सोरेन। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कथित भूमि घोटाले से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय द्वारा उनकी गिरफ्तारी को चुनौती देने वाले उनके आवेदन को खारिज करने के Jharkhand उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ सोमवार को सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। हेमंत सोरेन की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल पेश हुए। उन्होंने मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली तीन न्यायाधीशों की पीठ के समक्ष याचिका को तत्काल सूचीबद्ध करने की मांग करते हुए मामला का उल्लेख किया है। राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग शूट आउट में हरियाणा से हारा Jharkhand. मोराबादी के मरांगों के जयपाल सिंह एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में चल रहे नेशनल वीमेंस हॉकी लीग के पहले सीजन में सोमवार को कुल चार मैच खेले गए। इनमें मेजबान Jharkhand को हार का सामना करना पड़ा है। उसे हरियाणा ने रोमांच शूटआउट में चार एक से पराजित किया। निर्धारित समय तक दोनों टीमें एक एक गोल से बराबरी पर थी। Jharkhand के लिए मैच के सातवें मिनट में स्वीटी डुगडुग ने पहला गोल किया। वहीं दूसरे क्वार्टर के पच्चीसवें मिनट में हरियाणा की सुखप्रीत कौर ने बराबरी का गोल दागा। इसके बाद पेनल्टी शूट आउट में हरियाणा ने चार एक से जीत दर्ज की है। रांची लोकसभा सीट से 33 अभ्यर्थियों ने किया नॉमिनेशन। Jharkhand में देश के चौथे चरण से मतदान होना है। यहाँ चौथे, पांचवें, छठे और आखिरी चरण सातवें में चुनाव होना है। छठे चरण के लिए नामांकन समाप्त हो गया है। छठे चरण के लिए 25 मई को वोट डाले जाएँगे। बता दें, Jharkhand में चार सीटों पर चुनाव होना है। छठे चरण में गिरिडीह, धनबाद, रांची और जमशेदपुर सीटों के लिए 25 मई को वोट डाले जाएँगे। छठे चरण के लिए नामांकन का आखिरी दिन था। छठे चरण के लिए रांची सीट से कुल 33 अभ्यर्थियों ने नामांकन किया है। नॉमिनेशन के आखिरी दिन 6 मई को 16 अभ्यर्थियों ने नामांकन पर्चा दाखिल किया। बता दें, पत्रों की जाँच होगी। इसके बाद दो दिन बाद यानी 9 मई तक उम्मीदवार अपने नामांकन वापस ले सकेंगे। इसके साथ ही चुनावी मैदान में डटे उम्मीदवारों को फाइनल सूची जारी कर दी जाएगी। चंपाई सोरेन ने यशविनी सहाय को दिया जीत का आशीर्वाद। रांची लोकसभा सीट के लिए नामांकन खत्म हो गया है। नामांकन के आखिरी दिन कांग्रेस से यशविनी सहाय ने नामांकन पर्चा दाखिल किया है। नामांकन के बाद वो शाम में मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन से मुलाकात की और जीत का आशीर्वाद लिया। इस दौरान पूर्व केंद्रीय मंत्री और यशविनी के पिता सुबोध कांत सहाय भी मौजूद रहे। बता दें, सीएम चंपाई सोरेन ने यशविनी को जीत का आशीर्वाद देते हुए कहा है कि ये Jharkhand की बेटी है, संसद में राज्य की आवाज़ बनेगी, ये हमारे लिए गर्व की बात होगी। साथ ही चंपाई सोरेन ने कहा है कि युवा पीढ़ी का राजनीति में आने देश और प्रदेश के लिए सुखद है। वर्तमान में केंद्र सरकार जिस प्रकार युवाओं को बरगला रही है, अगर युवा संसद पहुंचता है तो युवा के साथ साथ महिलाओं और हर वर्ग का आवाज़ बनने का काम करेगी।
पीएम मोदी के नाम पर वोट मांगने वाली बीजेपी पूंजीपतियों के लिए करती है राजनीति। चंपाई सोरेन। झारखंड के Cm champai Soren ने कहा है कि भाजपा के पास कोई मुद्दा नहीं है। भाजपा केवल प्रधानमंत्री के नाम पर वोट मांग रही है। महंगाई व बेरोजगारी जैसे मुद्दों पर कुछ नहीं बोला जा रहा। देश की जनता को केवल गुमराह किया जा रहा है। पूंजीपतियों के लिए ही भाजपा राजनीति कर रही है। केंद्र सरकार ने झारखंड के साथ बहुत अन्याय किया है। हर बार सौतेले व्यवहार किया जा रहा है। लगातार पेट्रोलियम पदार्थ के दामों में अप्रत्याशित वृद्धि हो रही है। आम जनता परेशान है, परंतु प्रधानमंत्री को इससे कोई मतलब नहीं है। इन सबसे भाजपा को कोई मतलब नहीं है। वे सोमवार को सेक्टर पाँच स्थित पुस्तकालय मैदान में गिरिडीह लोकसभा सीट से झामुमो प्रत्याशी मथुरा महतो के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। स्वच्छता सर्वेक्षण 2024 अभियान में स्कूल, अस्पताल में हुई स्वच्छता की जांच। स्वच्छ सर्वेक्षण 2024 में बेहतर रैंकिंग पाने के लिए जमशेदपुर अधिसूचित क्षेत्र समिति ने तैयारी तेज कर दी है। इसके लिए होटलों, स्कूलों, अस्पतालों, सरकारी कार्यालयों, बाजारों और सोसाइटियों में स्वच्छता प्रतियोगिता शुरू की गई है। मानकों पर खरा उतरने वाले प्रतिष्ठानों को स्वच्छता रैंकिंग दी जाएगी। जमशेदपुर अक्षेंस के उप नगर आयुक्त कृष्ण कुमार के आदेश पर नगर प्रशासकों के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया है। टीम में city manager Christine Kachhap, Ravishankar Bharti, Jai Gudiya, junior engineer Satyajit Mahato, solid waste management expert Geeta शामिल हैं। प्रतियोगिता सौ अंकों की होगी। इस बार भी शहर के सभी अस्पतालों, होटलों, स्कूलों और होटल सोसाइटी में आयोजित स्वच्छता प्रतियोगिता सौ अंकों की होगी। पलामू में एनएच अंठानवे पर खड़े हाईवा में ट्रक ने मारी टक्कर, दो की मौत। पलामू जिले के हरिहरगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत ढाबा कला गांव में डाल्टनगंज औरंगाबाद एनएच अंठानवे फोर लेन पर सोमवार दोपहर खड़े हाईवा में ट्रक ने पीछे से टक्कर मार दी, जिससे ट्रक के चालक और सह चालक की मौत हो गई। इस घटना में ट्रक पर सवार एक फल व्यापारी गंभीर रूप से जख्मी हो गया, जिसे हरिहरगंज सीएचसी में प्राथमिक इलाज के बाद रेफर कर दिया गया। ट्रक और हाईवा के बीच फंसे शवों को गैस कटर से काटकर निकाला गया। बताया जाता है कि महाराष्ट्र के नासिक से अंगूर लेकर एक ट्रक डाल्टनगंज की ओर से हरिहरगंज की ओर जा रहा था। झारखंड में पांचवें चरण में चौवन उम्मीदवार चुनावी मैदान में। झारखंड के पांचवें चरण के लिए नामांकन वापसी के बाद चौवन प्रत्याशी मैदान में हैं। चतरा, हजारीबाग, कोडरमा के सीटों के लिए 20 मई को चुनाव होने वाले हैं। यह जानकारी मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने दी है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने कहा है कि चतरा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र से एक उम्मीदवार ने अपना नाम वापस लिया है। चतरा लोक से अब कुल 22 उम्मीदवार मैदान में हैं। वहीं कोडरमा से जानकारी देते हुए कहा है कि यहां से दो प्रत्याशियों ने अपना नाम वापस लिया है। कोडरमा लोक से अब पंद्रह उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। वहीं हजारीबाग लोकसभा सीट पर जवाब देते हुए बताया है कि किसी भी प्रत्याशी ने अपना नामांकन वापस नहीं लिया। हजारीबाग लोक से कुल सत्रह प्रत्याशियों के बीच हार जीत का फैसला होगा।
पप्पू यादव पहुंचे धनबाद, कांग्रेस प्रत्याशी अनुपमा सिंह के लिए चुनाव प्रचार। बिहार के पूर्व सांसद पप्पू यादव धनबाद लोकसभा प्रत्याशी अनुपमा सिंह के पक्ष में चुनाव प्रचार करने सोमवार को निरसा हाई स्कूल के पास पहुंचे। इस दौरान कांग्रेस के प्रखंड अध्यक्ष डीएन प्रसाद यादव सहित अन्य के नेतृत्व में उनका भव्य स्वागत किया गया। साल ओढ़ाकर एवं पुष्प गुच्छा देकर उन्हें सम्मानित किया गया। इस दौरान सभा आयोजित हुई। बता दें, सभा को संबोधित करते हुए पूर्व सांसद पप्पू यादव ने भाजपा को आड़े हाथे लेते हुए कहा है कि देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपने 10 साल के टेन्योर में देश की जनता को सिर्फ धोखा ही दिया है। जनता को बरगलाने उन्हें अंधेरे में रखा। दुमका में प्रेमी की हैवानियत, दुष्कर्म के बाद एसिड डालकर मार डाला। दुमका जिले में 29 अप्रैल को तालझारी थाना क्षेत्र के बरमासा के सीमागढ़ में शादी के दिन ही जिस किशोरी का कंकाल मिला था, उस जघन्य कांड की गुत्थी दुमका पुलिस ने सुलझा ली है। दुमका के एसपी पीताम्बर सिंह खेरवार ने खुलासा किया है कि किशोरी के प्रेमी ने ही उसकी बेरहमी से हत्या कर दी थी। आरोपी प्रेमी पिंकू कुमार मंडल उर्फ छोटू गिरफ्तार कर लिया गया है। एसपी ने बताया है कि किशोरी के परिजनों ने उसकी शादी देवघर जिले में तय कर दी थी। किशोरी अपने परिजन द्वारा तय किए गए लड़के से शादी करने को तैयार थी, जबकि आरोपी पिंकू उसे अपने साथ शादी करने के लिए दबाव बना रहा था। झारखंड में बदला मौसम, बारिश और वज्रपात की अलर्ट जारी। झारखंड में सोमवार को मौसम का मिजाज बदला, इससे लोगों ने राहत की सांस ली। रांची में हवाएं चलने से लोगों को राहत मिली। चिलचिलाती धूप और हीट वेव से पिछले कई दिनों से लोग परेशान थे। बोकारो समेत कई जिलों में बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई है। वज्रपात की भी आशंका है। वहीं सात मई को रांची समेत कई जिलों में ओलावृष्टि को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। वहीं 10 मई तक राज्य के विभिन्न जिलों में गरज के साथ तेज हवाएं चलेंगी। वज्रपात की आशंका को देखते हुए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। बता दें, झारखंड में सोमवार को मौसम में बदलाव से लोगों ने राहत की सांस ली है। एक तरफ जहां बोकारो में ओलावृष्टि हुई है, वहीं रांची में हवाएं चलने से लोगों को सुकून मिला है। जयराम महतो को कस्टडी से भगाने के आरोपी तीन समर्थकों को मिली बेल। गिरिडीह लोकसभा के प्रत्याशी जयराम महतो के समर्थक रिजवान फरजान व संजय कुमार के बेल मामले पर न्यायिक दंडाधिकारी प्रथम श्रेणी बोकारो बीसी समद के न्यायालय में सोमवार को सुनवाई हुई। दोनों तरफ की दलील सुनने के बाद श्री समद ने बेल मंजूर कर लिया है। मंगलवार को तीनों समर्थक जेल से बाहर आएंगे। बचाव पक्ष से अधिवक्ता सोमनाथ शेखर ने बहस की। तीनों समर्थकों का बेल पिटीशन शनिवार की कोर्ट में फाइल किया गया था। तीनों पर एक मई को गिरिडीह लोकसभा प्रत्याशी जयराम महतो को पुलिस हिरासत से भगाने व सरकारी कामकाज में बाधा डालने के आरोप है।